और जिस कंपनी से आप पहली बार मुलाकात कर रहे हैं उसका नाम है capital small finance bank. 1999 1999 में इस कंपनी की शुरुआत हुई थी। कैपिटल लोकल एरिया बैंक के नाम से पंजाब के कपूरथला में ये बैंक बना। देश का पहला Small Finance Bank है। जी हाँ, ये ध्यान में रखिए, सबसे पहला बैंक देश में जो Small Finance Bank बना वो कैपिटल है। 2016 में कामकाज शुरू हुआ तब इसका नाम हो गया था capital small finance bank limited. Punjab, Haryana, Delhi, Rajasthan, Himachal, Chandigarh, ये सारी जगह हैं जहाँ पर ज़्यादातर कामकाज है बैंक का। Agri loan, MSME loans, trading loan, mortgages वगैरह जैसे प्रोडक्ट्स बैंक के पास में हैं और मिड इनकम सेगमेंट पर बैंक का ज़्यादा फोकस है। आइए पहले मैं आपको इशू की जानकारी दे दूं और उसके बाद मैं आपको कुछ और डिटेल्स मेहमानों से मुलाकात करूंगा। आज इशू खुला है, 9 तारीख परसों तक खुला रहेगा, शुक्रवार तक। प्राइस बैंड 445 से चार सौ अड़सठ रुपये का, 445 टू 468। और आप इशू की साइज़ देख लीजिए, 523 करोड़, 523 करोड़ है, जिसमें से 450 करोड़ का फ्रेश इशू है और 73 करोड़ ऑफर फॉर सेल है जो एग्जिस्टिंग इन्वेस्टर्स बेच रहे हैं। 2100 करोड़ का मार्केट कैप बनेगा इस इशू प्राइस पर, ऊपरी ब्रांड पर। आइए, दो खास मेहमान हमारे साथ हैं इस वक्त हमारे स्टूडियो में। आ, सबसे पहले हम मुलाकात करेंगे सर्वजीत सिंह समरा साहब हमारे साथ हैं, आ, जो आपके पास बैचलर्स की डिग्री है, गुरु नानक की देव यूनिवर्सिटी से आपने एमबीए किया है। बैंकिंग और फाइनेंशियल सेक्टर का सर का करीबन करीबन 36 साल का लंबा गहरा अनुभव है और साथ ही हमारे साथ कार्यक्रम में शामिल हुए हैं मुनीष जैन साहब भी। आ, साल 2000 से आप बैंक के साथ जुड़े हैं, एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर भी हैं, CFO भी हैं और आपने भी गुरु नानक देव यूनिवर्सिटी से ही कॉमर्स में ग्रेजुएशन की है, चार्टर्ड अकाउंटेंट भी है, कंपनी सेक्रेटरी भी है और बैंकिंग सेक्टर का 23 साल का अनुभव है। आप दोनों का बहुत बहुत स्वागत है सर, धन्यवाद हमारे स्टूडियो में आने के लिए।
धन्यवाद।
समरा साहब, वैसे तो शुरुआत आपसे करनी है मुझे, लेकिन फिर भी एक बार पहले मुनीष जी से थोड़ा सा कुछ पर्सनल पूछ लूँ, आपकी इजाज़त हो, क्योंकि सी ए सी एस है मेरी तरह।
ज़रूर ज़रूर।
मुनीष जी कौन से साल में किया सर बताइए?
मैं सर अनिल जी 1999 सीए बैच का स्टूडेंट हूँ, मैं पास आउट हूँ।
अरे वाह, क्या बात है,
1999 batch company secretary, 1999 batch chartered accountant.
वाह वाह गजब, बहुत बढ़िया, स्वागत है सर आप दोनों का। सबसे पहले तो सर समरा साहब, नाम मैं सही पढ़ रहा हूँ ना, सर्वजीत सिंह साम, समरा?
बिल्कुल बिल्कुल सही।
अरे सर thank you.
<laughs> बिल्कुल सही।
हाँ, क्योंकि कहीं क्या इंग्लिश और हिंदी में सब अलग अलग हो जाता है।
नहीं
तो समरा साहब, सबसे पहले तो अपने बैंक के बारे में बताइए, क्या फोकस है, क्या खास काम करते हैं आप?
सर ऐसा है कि आपने पहले बता ही दिया, मैं फिर एक बार ब्रीफली रिपीट करूंगा। हमने 24 अप्रैल 2016 को भारत का पहले Small Finance Bank operation शुरू किया था और इससे पहले 16 साल हम लोग लोकल एरिया बैंक थे। अगर मैं बैंक की जो खासियत है बिजनेस के बारे में बताऊं, हम बहुत ही ग्रैनुलर और रिटेल फोकस्ड हैं दोनों साइड बैलेंस शीट के, चाहे हम डिपॉजिट्स की बात करें चाहे हम लोन्स की बात करें।
अच्छा, मतलब डिपॉजिट भी आप रिटेल से लेते हैं, लोन भी रिटेल को देते हैं?
लोन्स भी देते देते हमारी जो टारगेट सेगमेंट है वो है मिडिल इनकम ग्रुप, जिसको हम डिफाइन करते हैं चार लाख से लेकर चालीस लाख तक जो सेगमेंट है इनकम लेवल की।
ओके, चालीस लाख वालों को भी आप मिडिल इनकम मानते हैं?
<laughs> सर हम इसी में स्पेशलाइज कर रहे हैं और हमें सारा तजुर्बा भी इसी में ही है। हम हमारे डायरेक्ट माइक्रो फाइनेंस एक्सपोजर जो बॉटम ऑफ पिरामिड पे हम नहीं हैं और हम एच एन आई सेगमेंट को भी टारगेट नहीं करते और डिपॉजिट और लोन्स दोनों के लिए हम इसी सेगमेंट को टारगेट करते हैं।
ओके, ठीक बात। अच्छा सर ये बताइए कि जो मैंने पढ़ा कि आप देश के पहले Small Finance Bank, सही है? तो सबसे पहले बनने का इरादा कैसे आया?
सही है सर। नहीं सर, ऐसा नहीं था, वो सबको लाइसेंस तो इकट्ठे ही दिए गए थे, दस लाइसेंस इकट्ठे दिए गए थे।
हम्म, हम्म,
हमारे लिए इसलिए ही इजी हो गया कि हम पहले ही बैंक थे सर, तो वो वो everything was well in placed.
हम्म, हम्म,
वो पहले ही हम बैंक थे, टेक्नोलॉजी से लेकर पूरा बैंकिंग स्ट्रक्चर, बैंकिंग बुक, क्योंकि हम पहले ही बैंक थे तो हमारे लिए तो एक नेम चेंज था, क्योंकि पहले एरिया ऑफ ऑपरेशन बड़ा लिमिटेड था, पांच लोकल एरिया बैंक थे सर, पांच जिलों में ही सिर्फ थे।
हम्म। आप पहले लोकल एरिया बैंक थे। हम्म,
पहले तो तीन जिले थे ओरिजिनल ऑपरेशन, लेकिन वो 2013 में बढ़ के पांच जिले हो गए थे, तो हम पांच जिलों में ही थे।
हम्म, हम्म,
ये तो एक तरीके से जैसे एक एक्सपेंशन का बहुत बड़ा द्वार खुला हमारे लिए। हम बैंक थे और, और जो हम जैसे मैं बात कर रहा था पहले अपनी वो लोन बुक के और लोन और डिपॉजिट बुक के बारे में डाइवर्सिफाइड, मैं ब्रीफली बताना चाहूँगा कि जो हमारी लोन बुक है वो बहुत ही ग्रैंड डाइवर्सिफाइड है और सिक्योर्ड लोन बुक है।
हम्म, जी, जी। हम्म, हम्म, हम्म।
मतलब 99.8% लोन बुक सर वो सिक्योर्ड है।
99% सिक्योर, क्या बात है, मतलब आप अनसिक्योर्ड देते ही नहीं है।
9.8% ऑलमोस्ट 100% कह सकते हैं सर। नहीं देते, वो हमारा डीएनए ना सिक्योर्ड का बना हुआ है, क्या करें।
क्या बात है, मतलब क्योंकि सर मैं देखो बारह पंद्रह तो Small Finance Bank लिस्टेड है, बराबर है, रोज मैं इंटरव्यू करता हूँ तो hundred percent small finance bank में किसी की बुक सिक्योर होना बड़ी चीज़ है।
तो ये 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 एक हमारी बाकी जैसे आप कह रहे थे डिफरेंशिएशन है, ये क्लियर कट बहुत बड़ा डिफरेंशिएशन है। और हमारा जो एवरेज टिकट साइज है, क्योंकि हम एमएफआई लोन में नहीं है, तो हमारा एवरेज टिकट साइज तेरह लाख है।
तेरह लाख के आसपास।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ हाँ जी।
ओके, ठीक बात।
तो तो
वैसे भी सर आ, मैं उससे भी पूछूंगा क्योंकि आपका काम ही पंजाब में, पंजाब में तो पैसे की कमी नहीं है, सारे मतलब वहाँ एग्रीकल्चर है, एन आर आई का पैसा, तो पैसा तो बहुत है पंजाब में, तो अच्छी मतलब वो ऐसा स्टेट है जो मजबूत है। उससे पहले आओ, इससे पहले एक बार जरा मुनीष जी से मैं बात करता हूँ। सर एक तो ये बताएं कि ऑफर फॉर सेल में जो तिहत्तर करोड़ का अमाउंट है, कौन इन्वेस्टर बेच रहे हैं, क्यों बेच रहे हैं, और जो साढ़े चार सौ करोड़ रुपए आपको आने वाले हैं इशू से कंपनी में, बैंक में, उसका इस्तेमाल कैसे होगा?
अनिल जी, सबसे पहले तो बहुत बहुत धन्यवाद हमें इस शो पे बुलाने के लिए और आपके माध्यम से सारे दर्शकों को मेरी तरफ से नमस्कार।
नमस्कार।
अनिल जी, आपने जैसे कहा हमारा जो प्रेजेंट इशू है वो 523 करोड़ का है।
हम्म,
इसमें से साढ़े चार सौ करोड़ हमारा फ्रेश इशू है जो हम अपना विस्तार करने के लिए, अपना ग्रोथ रेट बढ़ाने के लिए यूज़ करेंगे।
हम्म,
जैसे हमने बताया है, हम एक मिडिल इनकम ग्रुप स्पेशलिस्ट हैं।
हम्म,
हम समझते हैं अब कोविड पीछे रह गया है, इंडिया ग्रोथ स्टेज में है और उसमें सबसे बड़ी कंट्रीब्यूशन हमारी एक्सपेक्टेशन और रिसर्च रिपोर्ट के हिसाब से मिडिल इनकम ग्रुप की होने वाली है।
हम्म, हम्म,
तो ग्रोथ के लिए बहुत सी अपॉर्चुनिटीज़ अवेलेबल हैं।
अब उन अपॉर्चुनिटीज़ को लेने के लिए हम ग्रोथ कैपिटल लेने के लिए आए हैं।
ओके।
तो साढ़े चार सौ करोड़ हमारा ग्रोथ कैपिटल है जो हमारे टीयर वन कैपिटल में ऐड होगा और हमारे फ्यूचर में ग्रोथ बढ़ाने के लिए हमें सहायता देगा।
जी। हम्म।
और अगर मैं बात करूं ओएफएस की, एक छोटा सा पोर्शन जो तिहत्तर करोड़ रुपए का है जो ओएफएस है, इसमें से पोर्शन अगर मैं कहूं तो हमारे एक इन्वेस्टर हैं जो हमारे पास 2019-20 में आए, जिसका नाम मैं कहूँगा Oman India joint investor fund, private equity investor, वो अपना होल्डिंग का 20 परसेंट, मेरा कहने का तात्पर्य ये भी है कि 80 परसेंट वो रिटेन कर रहे हैं, 20 परसेंट अपना कंट्रीब्यूट कर रहे हैं।
जो private equity investor हैं। ठीक बात। ओके। ठीक बात।
इसी तरह से 2019-20 में एक और इन्वेस्टर आया था, वो अपनी होल्डिंग का 10 परसेंट ऑफलोड कर रहे हैं, वो 90 और ज़्यादा पोर्शन वो रिटेन कर रहे हैं, और जिसकी वजह से ताकि हमारा इशू का साइज भी रिस्पेक्टेबल रहे और मार्केट कैपिटलाइजेशन भी सफिशिएंट।
ठीक बात है, मतलब लेकिन बने हुए हैं बाद में, छोटा सा बेचे। ठीक बात है। समरा साहब, आपसे दो चीज़ों पर मैं एक साथ सवाल पूछ रहा हूँ, वो इसलिए कि दोनों कनेक्टेड लग रही। आपकी क्रेडिट कॉस्ट इंडस्ट्री में लोएस्ट है, बराबर, जो मैं देख रहा हूँ कि डेटा सही है मेरे पास में, तो सबसे मतलब आप जो पैसा उधार लेते हैं सबसे सस्ता ले रहे हैं, तो कुछ तो ताकत है आप में, लेकिन उसके बावजूद आपके नेट इंटरेस्ट मार्जिन जो मेरे पास है 4.2 परसेंट, वो भी इंडस्ट्री में लोएस्ट है।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ
अगर आप सस्ता दिल ले रहे हैं तो फिर नेट इंटरेस्ट मार्जिन ज़्यादा क्यों नहीं है? ये इसमें जो ये मिसमैच है ज़रा ये समझाइए।
अनिल जी, पहले मैं ब्रीफली वो सस्ते वाले को टच करना चाहूँगा, बिकॉज वो डिपॉजिट बुक हमारी बहुत ही ग्रैनुलर और टोटल रिटेल फोकस्ड है।
जी जी जी
अगेन हमारा रिटेल डिपॉजिट का शेयर भी बहुत ज़्यादा है, फाइनेंशियल ईयर तेईस में 97.9 परसेंट टोटल डिपॉजिट का।
जी। ओके। आप किसको रिटेल डिपॉजिट मानते हैं?
रिटेल रिटेल जो रेगुलेटर की डेफिनेशन है, जो आरबीआई की डेफिनेशन है रिटेल डिपॉजिट की, वही डेफिनेशन में हम ले रहे हैं।
ठीक
और कासा 4.41.9 परसेंट सर।
हम्म ठीक है।
और ये कासा भी मैं एक इधर स्ट्रॉन्ग पॉइंट बताना चाहूँगा, ट्रू सेंस कासा, ये प्राइस सेंसिटिव कासा नहीं है। ये कासा पे हम सेविंग पे सिर्फ 3.5 परसेंट इंटरेस्ट ही दे रहे हैं सर।
ओके ओके।
और इसी वजह से जो तेईस की हमारी कॉस्ट ऑफ डिपॉजिट आई वो 4.9 परसेंट।
हम्म हम्म हम्म
और अगर मैं आपके दूसरे क्वेश्चन पे, आ, का, पे आता हूँ कि इतना लो कॉस्ट है तो वो निम आ, क्यों कम है?
निम्स
सर जो निम है वो है कि एसेट एलोकेशन से हमारी सीडी रेशो पहले कम थी, हम उसको बढ़ा रहे हैं।
करेक्ट। हम्म
अब सीडी रेशो बढ़ के 78 परसेंट हो चुकी है सर।
करेक्ट।
अगर पिछले दो सालों में देखें तो हमारा जो इंटरेस्ट स्प्रेड था वो दोनों में 5.9 था, लेकिन सीडी रेशो कोई 70 परसेंट से बढ़कर जब अठहत्तर परसेंट हुई तो ये निम में काफ़ी बढ़ोतरी हुई। पहले 3.5 परसेंट ही था, अब 4.2।
हम्म
तो, तो आगे ये सीडी रेशो हम आसानी से बढ़ा सकते हैं, जो एक ऑप्टिमम लेवल जो हम सोचते हैं अराउंड 84-85 परसेंट।
ठीक है।
तो इसी के लिए हमें चाहिए, बिकॉज हम लीवरेज हैं, इस, इसी इस
85 परसेंट तक का आपका सीडी रेशियो पहुंच जाता है तो आपके निम्स कहाँ तक पहुंच जाएंगे?
पहुंच जाता है। तो सर ऐसा है कि थोड़ा फॉरवर्ड नंबर है, थोड़ा सा रिस्ट्रेन है बिकॉज IPO ही खुला है, लेकिन आप इसका अंदाज़ा लगा सकते हैं सर कि अगर हम ये इसका मैथ्स कैलकुलेट करें, अगर इंटरेस्ट स्प्रेड सेम भी रहे, हम कहते हैं थोड़ा सा कम भी हो जाए, तो ये निम बहुत अच्छे हो जाएंगे।
अच्छा ठीक है, हाँ नहीं ठीक है, ठीक है। हम्म ठीक बात।
जैसे आप बाकी हर एक चीज़ में हम एक्सेल कर रहे हैं, तो मेरे को उम्मीद है कि इसके इसमें बहुत सी वो अवेलेबल है, ग्रोथ बहुत अवेलेबल है सर।
हम्म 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 ठीक है।
हाँ जी
मुनीष जी, आपका बैंक तो पूरा पंजाब का है, बराबर है। सारा मतलब कितना परसेंट बिजनेस पंजाब से?
अनिल जी, एक बात मैं यहाँ पे क्लैरिफाई करना चाहूँगा। हमारा, हम स्टार्ट पंजाब से हुए, पर आज हम पांच स्टेट्स ऑफ इंडिया में हैं।
हाँ। हाँ, नहीं वो तो है, लेकिन पंजाब से कितना?
ठीक है सर, हमारा 84% एडवांस इस समय पंजाब में है।
अच्छा।
बट अगर हम बात करें हमारा जो अप्रोच है, हम कैसे बढ़ते हैं सर, हम इसको कहते हैं, हम बेसिकली कंटिन्यूअस एक्सपेंशन करते हैं।
हम्म। हम्म।
हम एक रिटेल ग्रैनुअल फ्रेंचाइज हैं।
हम्म।
हमारा समझना है जब आपने रिटेल फ्रेंचाइज में जाना है और आपने रिटेल पब्लिक को टच करना है तो ट्रस्ट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, और ट्रस्ट बढ़ता है जब वो कस्टमर आपको चारों तरफ देखे।
हम्म।
हमारी स्ट्रेटजी है not to be present but to be thickly present.
हम्म हम्म।
तो इस वजह से हम कंटिन्यूअस बढ़ते हैं, क्योंकि हमने लोकल एरिया बैंक के अब तो तौर, तौर पे स्टार्ट किया जो एक छोटे से पंजाब के एरिया में था।
हम्म।
तो पहले हमने पूरे पंजाब में अपना विस्तार किया और आज हम पांच स्टेट्स ऑफ इंडिया में हैं और अलॉन्ग विद यूनियन टेरिटरी। तो इस तरह से हमारा ये ग्रोथ रेगुलरली बढ़ता रहेगा।
ओके, तो पंजाब से अब धीरे धीरे आप बाहर भी।
अनिल यही है जैसे मनीष ने कहा कि हम पंजाब में भी पहले तीन डिस्ट्रिक्ट में ही थे 12 साल, लोकल एरिया बैंक की पॉलिसी ऐसी थी। उसके बाद भी दो जिले और ऐड हुए, तो जब हम कन्वर्ट हुए लोकल एरिया बैंक से स्मॉल फाइनेंस बैंक तो पांच जिले ही एरिया ऑफ ऑपरेशन था। पंजाब इटसेल्फ बाईस डिस्ट्रिक्ट का स्टेट है, तो फिर वो पंजाब में भी जो ग्रोथ हुई, साथ में हम हरियाणा में ग्रोथ करने लगे कन्वर्जन के बाद, बाकी स्टेट्स साथ लेने लगे, लेकिन वो पंजाब में बहुत एक बड़ा एरिया पड़ा था। तो पांच डिस्ट्रिक्ट्स में ही थे, तो बाईस डिस्ट्रिक्ट थे, तो पंजाब में भी वो बहुत ग्रोथ हुई है इस ग्रोथ फेज में।
ठीक बात।
लेकिन गोइंग अहेड ये पंजाब का जो परसेंटेज है ऑटोमेटिकली धीरे धीरे कम होता रहेगा। और लेकिन पंजाब में हमारी प्रेजेंस बहुत स्ट्रांग है सर। हम हम अगर जो बड़े प्राइवेट सेक्टर बैंक्स है अगर उन उनमें कंपेयर करें तो हम फिफ्थ लार्जेस्ट हैं ब्रांच ब्रांचेस में।
ब्रांच के मामले में पंजाब में आप पाँच सारे में मिला के पाँच।
हाँ, पंजाब में सारे, हाँ जी, हाँ हाँ जी, प्राइवेट सेक्टर बैंक्स में।
बिल्कुल ठीक बात है। अच्छा, एक और बात, IPO के बाद आपकी होल्डिंग 19% से थोड़ी सी नीचे रहेगी, बराबर, प्रमोटर होल्डिंग? तो सर कंफर्टेबल है, नहीं तो जनरली लोगों को लगता है कि थोड़ी ज़्यादा हो तो बढ़िया।
हाँ जी, हाँ जी। सर ऐसा है कि आप देखिए ये कंपनी बनी थी जैसे आपने आपने पहले ही बताया दर्शकों को 1999 में ऑपरेशन हमने शुरू किया 14 जनवरी 2000 को, 24 साल हो गए सर।
99 जी जी।
मैं ये सोचता हूँ कि इस ग्रोथ फेज में बहुत से बीच में प्राइवेट इक्विटी इन्वेस्टर और बहुत अच्छे अच्छे आए, पहले आए थे सर सोलह सत्रह में हमारी कन्वर्जन के बाद, और और वो चार बहुत स्ट्रॉन्ग एंटिटीज थी और उसमें कोई भी ओएफएस में पार्टिसिपेट नहीं कर रहा, वो चार की चार एंटिटीज।
हम्म। यस। हम्म।
और इस और इस ग्रोथ फेज में अगर देखिए कि इतने सालों के बाद भी मैं सोचता हूँ, मेरा अपना सोचना ये है कि अगर इस परसेंटेज पे भी आप बैठे हो तो I feel very comfortable on this.
हम्म।
हाँ जी, हाँ जी,
हम्म, ठीक बात है। तो चलिए, ये है आपके लिए पूरा पूरा। बहुत बहुत धन्यवाद समरा साहब, मुनीष जी, आप दोनों का हमें समय देने के लिए, स्टूडियो में आने के लिए, और आज से आपका IPO खुला।
मैं आपका धन्यवाद करूंगा हमें इधर निमंत्रण करने के लिए।
नहीं सर, नहीं सर, बहुत बहुत स्वागत आपका, और आपके IPO के लिए हमारी बहुत बहुत शुभकामनाएं।
Thank you.
उम्मीद करते हैं कि जो बढ़िया ग्रोथ आपने अब तक बैंक की दिखाई है, आप अपने इन्वेस्टर्स के लिए भी अच्छी वेल्थ बना कर देंगे। Thank you so much sir.
धन्यवाद।